पोस आपको पता कालग दी ग्ग्ष्टर ने आपके बाई को मार दिया क्या ? पिमाद तो खराग नियोंगे ला तेरा क्या बोल रहा है ? नए भूर्स्स्त मेरा एक दोस रहता है रेंगल में उसी का फोन आया था वो बता रहा था क्या बोला तेरा दोस कि चपन बाई मर गया उसने बताया चपन बाई ने पहले कालादी गैंग्स्टर के भाई को मार दिया था फिर उसने चपन बाई को मार दिया बोस पागल तो नहीं होगे ना आपके भाई मर गये और आप हस रहे हो जो काम मैं नहीं कर सका उस काला दी गेंग्स्टर ने कर दिया बोस मतलब आप भी अपने भाई को मरवाना चाहते थे पर क्यों हाँ क्योंकि मेरे बाप ने सारी प्रोपर्टी उसके नाम कर दी थी और मुझको धक्के मार कर इरेंगल से निकाल दिया मैं मिरामर आकर रहने लगा और यहां के डॉन का खास आदमी बन गया फिर एक दिन मौका लगा कर मैंने उस डॉन को ही टपका दिया और यहां का डॉन बन गया बोस पर आप तो इतने बड़े डॉन हो आपने चपन भाई को पहले क्यों नहीं मारा उसके पीछे भी एक राज है वो क्या बोस तुझको जानना जरूरी है चल भग जा मेरे लिए एक एनरजी ट्रेंक लेकर आ मीमो नी चोड़ कर जी बोस लाता हूं अब भी सुनो अब कालादी गेंग्स्ट्रों को फोन करो और यहां बुलाओ उसको बोलो कि मीरामार का डौन जरीला मिलना चाता है तुमसे ओके बोस हेलो हमें कालादी गेंग्स्ट्र से बात करनी है हाँ मैं ही बोल रहा हूं बोल कौन है और क्या काम है काला भाई मीरामार के डौन जरीला आपसे मिलना चाते है उन्होंने आपको यहां आने के लिए इन्वाइट किया है उसको बोल काम उसको हो है मुझे नहीं वो यहां आएगा बोस उसका अलदी गैंक्स्टर ने का काम आपको है तो आप इरेंगल आओ एक्टिट्यूड आइ लाइक चलो फिर तयारी करो चलने की मिश्टर काला दी गैंक्स्टर ने का गैंक्स्टर आई लाइक और एक्टिट्यूड जिसने मुझको यहां खीच लिया आज तक किसी की हिम्मत नहीं होई कि जैरिला को ऐसा ऐसा बोल सके देखता याड़े काला दी गैंक्स्टर ने विना इरेंगल में पता भी निलता और यहां पना राज चलता है पहले सुना तुमने रिसेंटली अभी चपन भाई को मारा हां सही सुना तुमने तुमको पता है भाग कौन था हां पता वो तेरा भाई था और इतना ही नहीं तेरे बापने सारी प्रोपर्टी उसके नाम कर दी थी और तुझे घर से वेदगल कर दिया था फिर तु मेरा मार चला गया और वहां के डौन को मार कर खुट डौन मन गया हाहाहा तुमको तो मेरे बारे में सब कुछ पता है I like it छोड़ो इन सब बातों को तुम ये बताओ मेरा मार को डौन को इरेंगल क्यो आना पड़ा इतना भी क्या जुरूरी काम था तो फिर सुनो मेरा मर में मेरी दहशत है इरेंगल में तुमारी मेरे साथ हाथ मिला लो दोनों मिलकर राच करेंगे ना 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 इरेंगल पर शिरफ काड़ा ती गैंस्ट का राच चलेगा किसी ने इसकी तरफ आँख उटा कर देखा तो उसकी आँखे निकाल लूँगा पचता होगे जेरिला की बात ना मान कर लोगों की बात नहीं सुनता मैं अभी भी मौका है नहीं चाहिए लात मारता हूँ मैं ऐसे ओफर पर शांती से सोचो येलो एक करोड उसी उठा लो इनको मैं फैकें वह पैसे नहीं उठाता गेंडा सुआमी अब अपनी खैर ये चाहते हो तो निकल जाओ यहां से नहीं तो अच्छा नहीं होगा तुमारे साथ देख लूँगा जेरिला के नज़े जिस चीज पर पढ़ जाती है न उस चीज को पाने के लिए कुछ भी कर सकता है हाथ लगा कर दिखा काट दूँगा अब इतने गुस्से में क्यों हो आप तक उस कालादी गैंक्स्टर को मजा नहीं चका देता न मुझको चैन की नीन नहीं आएगी आप चिंता मत करो जब तक उसको खतम नहीं कर देते हम यहीं रहेंगे फीग है उस पर नज़र रखो वो कहा जाता है क्या करता है मुझको सब चीजों की खबर चाहिए जी बोस खाला भाई मैं क्या सोच रहा हूँ क्या मुझे लगता है वो जहरी लग कुछ ना कुछ तो करेगा कुछ नहीं कर सकता हूँ हमारा है देख लेंगे चिंता मत करो और एक काम करो घर से जो भी बार जाएगा उसके साथ दो या तीन आदमी जुरूर बेजना अकेले कोई भी मत बार जाना खीक है भाई ये तो काला दी गैंग्स्टर की काली है उसके साथ वो बोडी गार्ड होंगे इसका मतलब ये डेली मंदिर आती है बोस को बताता हूँ बोस काला दी गैंग्स्टर की पतनी काली डेली पोचिंकी के मंदिर आती है अच्छा एक काम करो उसकी पत्नी को उठा लो ओके बोस लड़की को पकड़ लो और बोडी गार्ड को मार दो काला भाई बाबी पर अटेक हुआ है गुंडो उनको पकड़ रहे हैं और हमें नौक कर दिया तुम चिंटा मत करो तुम्हारी बाबी अपने आप देख लेगी उनको अटेश बाबी आप देख लेगी उनको मुझें व्याच बैठा कोई चोटी दास टार होंगे मैंने तुझे कहा था इरैंगल छोट कर चला जा नहीं तो मारा जाएगा लेकिन तु नहीं गया तुमने गलती की इसकी सजा तुझे मिलकर रहेगी ये तेरा राइट हैंड है ला अबे साले तेरी इतनी इम्मत मार दो सब को हाँ हाँ इसको यह नहीं पता काला दी गैंग्शर कुछ भी गड़ सकता है लेकिन मर नहीं सकता तो क्या बोलती पब्लेक लाइक और शेयर कर दो काला दी गैंग्शर के लिए ओन है उजए जा देर किन दो क्यार को चक्ट बोलती गड़ी जले कर दो कि मेंग्शर को उतक कर दो कि कि कर दो कि दो कि अई हू नहीं तो कि अच्ट दो I